हेलो वरीवन स्वागत आप सभी का मेरी यूटीव चैनल राइजिंग और सल्फ इद अंजली कपी बैक ग्राउंड में आपको मैं दिखाती हूं यह दिख रहे होंगे थोड़े थोड़े नहीं बहुत सारे अभी नेक्स्ट जो मैं वीडियो करूंगी वह वीडियो करूंगी मैं मिंत्रा फूल बहुत सारी मैंने शॉपिंग किया है तो चलिए अभी बात करते हम आज की विंटर सराउंड दर कोर्नर है ओल्मोस्ट विंटर आई ही चुकी है यह वह मौसम आ गया है जिसमें सुभे शाम थोड़ा सा हम लोगों को कुछ जैकिट या कुछ गरम कपड़ थोड़ी ठन लगती है सुभे के ताइम ठन लगती है तो अभी इस मौसम के लिए जो मुझे लगता है कि सबसे जादा बिल्कु बैस एक आउटफिट होता है वो होती है डैनिम जैगिट आप डैनिम जैगिट को हर आउटफिट के साथ वियर कर सकते हैं आप चाहें इसको जीन्स और एक बेसिक टीशिट के साथ खुबसूरत लगती है और आज की जो वीडियो रहेगी इस वीडियो में आपस के साथ कुछ कलर कॉंबिनेशन भी शेयर करूंगे जिन के साथ डैनिम जैगिट बहुत ज्यादा खुबसूरत लगती है अगर आपको यह वीडियो शॉपिंग होल के लिए सो चलिए विदाउट एनिम और डिले अभी के लिए हम स्टार्ट करते हैं अज के वीडियो और यह वाले कॉंबिनेशन मेरा मोस्ट फेवरेट कॉंबिनेशन है रेड के साथ आप ब्लू डैनिम को वियर कीजिए चाहे आप जिन के साथ वियर कीजि रेड कलर बहुत ही जादा अट्रेक्टिव लगता है आप अपने किसी भी सिंपल टी शिर्ट को या टॉप को या क्रॉप टॉप को आप डेनिम जैकिट के साथ आप वियर कर लीजिए और साथ में मैचिंग के आप सूज कैरी कर लीजिए सूज में आप चाहें तो स्नीकर क कर सकते हैं या आपके पास अगर स्पॉट सूज है तो वह कर सकते हैं और साथ में ले लीजिए आप एक मैचिंग का हैंड बैग या स्लिंग बैग और इस तरीके से आपका यह जो लुक क्रियेट होता है बहुत ही अट्रेक्टिव लगता है इसको जरूर ट्राइकर करके द बहुत ही स्टाइलिस लुक देता है और साथ में मैंने करी किये हैं यहां पर एंकल लेंट बूट आप चाहे तो इसके साथ आप नी हाई बूट भी कर सकते हैं और अगर आपके पास बूट नहीं है तो आप ब्लैक सोली सोक्स को पंप के साथ वियर कर लीजिए वह भी बिल का isा स्टाइल मैक्सीट्रस इक से साथ भी ग ब्लैक कर सकते हैं अर्व उसके साथ थोड़ा सा एसे सरी जाड knows कर सकते हैं जैसे मैक्सीट्रस के साथ अगर आप एक बैल्ट अप टाई कर लेता हैं तो बहुत इक उसरत लगती है Brexit.बिल्ट में आपके बस द्शं थोन, और च प्यारी लगते हैं मैक्सी ड्रेसिट के साथ और साथ में आप एक अपने ड्रेस से मैचिंग का हैं बैग ले लिए और आप देखे का कि कितना प्यारा ये लुक लगता है ये लिए लगते हैं तो बहुत ही लगती है और साथ में कर लीजिए बूट या अप स्नीकर या इसके साथ सब्सक्राइब कर सकते हैं इस लोग के साथ मुझे दो ही बैग चलंग तो फैनी पैक या बैक बैक और ये इस टाइल बिगेंग के साथ भी स्टाइल कर सकते हैं अगर आप उसको लेगिंग के साथ इस्टाइल कर रहे हैं तो टी-शिट का साइज थोड़ा सा आप ओवर साइज रखिए और साइज की आप थोड़ा सा उसको लेंती रखिए जिससे की वह पीछे से ही पगए अच्छे से कवर करें क्योंकि अगर आप लेगिंग पहनते हैं तो वह पीछे से लुक बिल्गुल अच्छा नहीं लगता अगर जैगिंग आप पहन रहें अच्छा मोटा फैब्रीक में तो आप उस से पोड़ें दरे करीघा से सते हैं आप सुझ के साथ हैं कैसे आटएनिक देनिम जैक्त की पास दौला साथ आपनेशान के साथ entertained कर सकते हैं आफसे मेंап न्याण के भी अबास कोई कोछ yapा यह के साथ कर सकते हैं बोडी संका हेड़ सकते है जिल्स के साथ सब्सका लेठे़े पक्हाली के पारृप कर सकते हैं तो सुल्ड you are कोषे हैं जासे मैंसर और शaks करी के होने' आप चाहें तो आप रही हील वग़िए भी कहरी कर सकते हैं और साथ में ले लिजे कम मेंचिंग का हैंड बेग क्योंकि ड्रेसिज के साथ हैंड यह ज़्यादा च्रह लगते हैं कोई हैंड बेग ले लिजिए को टाइनी से बैग ले ले लिजे और यूर रीज़ तो गड़ और डेनिम जगेट को आप अपने ट्रेवल आउटफिट के साथ भी मिक्स और मैच करके पहन सकते हैं ट्रेवल आउटफिट के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई थी लास्ट वीडियो जो मैंने अपलोड की थी उसका लिंक मैं यहां उपर शेयर कर दूंगे अगर आपने वह चेक नहीं किया है तो आप एक बर जाके उसको जरूर चेक आउट कर लिजिए उसमें मैंने ट्रेवल आउटफिट मैंने शेयर किया है तो उसी ट्रेवल करते हैं तो फ्लैट से स्पोर्ट सूज ही बहुत कमफर्टेबल होते हैं क्योंकि बहुत ज्यादा हम चलना होता है और साथ में इस लुक के साथ अगर हम बैक की बात करें तो बैग में आ तो आप स्लीं बैग ले दीजिए या फैनी पैक ले दीजिए क्योंकि यह दोनो टाइप के बैग ट्रेवल के टाइम बहुत ही ज्यादा कन्वीनियर कमफर्टेबल होते हैं और अभी हम जब आप थोड़े कंफ्यूज होते हैं कि कई बार ऐसे होता है कि आप देखे कि आपके सामने खूब धेर सारे ओप्शन होंगे और फिर भी आपको लगेगा कि पहने के लिए कुछ है ही नहीं कुछ भी आपको समझ नहीं आता तो जब कभी आपके साथ ऐसा हो तो आप हमे जीन्स ब्लैक बेल्ट उसके साथ कैरी किये हैं मैंने ब्लैक कलर के बूट उसाथ में लिया है ब्लैक कलर का एक शोल्डर बैग या टोट बैग जो भी आप लेना चाहें और उपर से आप एक डैनिम जगिट वियर कर लीजिए और यहां पे मैंने अपने पावर ग्लासीज लगाएं इस लुक को थोड़ा सा और स्टाइलिस करने के लिए और यह लुक भी बहुत ही प्यारा लगता है और अगर आपको ब्लैक उन ब्लैक पसंद नहीं है या थोड़ा डिफरेंट ट्राइक करना चाहते तो वाइट उन वाइट के साथ आप डैनिम जगिट वियर कर स साथ में लिया है यह वाइट कलर का स्लिंग बैक अपना यह पूरा वाइट लोग क्रिएट करके मैंने उपर से वियर किया है डैनिम जगिट तो डैनिम जगिट को जब आप मोनोक्रोम लुक के साथ वियर करते हैं तो यह बहुत ही स्टाइलिस लगती है बिल्कुल इस लु अगर आप मोनोक्रोम लुक क्रिएट नहीं करते हैं आपको नहीं पसंद है तो आप ब्लैक और वाइट का कॉंबिनेशन करके भी आप उसके साथ डैनिम जगिट वियर कर सकते हैं जैसे मैंने यहां पे ब्लैक हाइवेज जीन्स वियर किया है और साथ में जो मैंने अपना वाइट उन वाइट लुक क्रिएट के तो उसके साथ जो क्रॉप टॉप पेहना था वन पहने वीयर किया है और साथ में अपने टॉप से मैचिंग कर वाइट पहले की pronounced दैनिम जैकेट के साथ मिने वाइट वीयर का सिलिंग बैग लिया तक भी बैग इस लुक के साथ कंतनी तो इस तरीके से भी आप अपनी denim jacket को white and black के सथ वेयर कर सकते हैं और यह है आज की वीडियो का last and final look और यह look मैंने create किया है पूरा all denim look यहां में मैंने denim की shirt बहने है और shirt के ऊपर से मैंने denim jacket वेयर किया है मैंने इसमें experiment किया है look मैं कि all अपना जिसे हम denim on denim अपना look create करते हैं यहां पर denim on denim के साथ मैंने denim jacket वेयर किया है और बहुत ही प्यारा यह look लग रहा है और साथ में इसके साथ आप थोड़ा सा contrast आप यहां पर अपनी accessories पहन सकते हैं मैंने यहां पर brown color के sandal पहने है और साथ में brown color का bag लिया है और आप चाहीं तो shirt के साथ कोई भी एक चोकर नेक्पीस पहन सकते हैं या कोई chain में बारीग chain में आप कोई भी लेयर नेक्पीस पहन सकते हैं वो भी बहुत प्यारा लगता है और इस तरीके से भी यह मुझे बहुत प्यारा लगता है यह थे denim jacket के कुछ style आपको सबसे अच्छा है style कौन सा लगा कौन सा outfit या color combination के साथ blue denim jacket आपको सबसे ज्यादा अच्छी लेगी मुझे comment box में comment करके जरू बताइएगा और मिलती हो आपसे next video में till then bye